तो अभी मैंने जियो के customer care में कॉल किया था एंड उनसे बात किया था कि मेरा जो यहाँ पे jio airfiber का जो प्लान है वो पहले थर्टी एमबीपीएस का था, फिर मैंने उसको कन्वर्ट किया था, अपग्रेड किया था सौ एमबीपीएस पे, बट अभी मेरे को वापस से थर्टी एमबीपीएस चाहिए, तो उसके लिए क्या करना होगा? Because जब मैं यहाँ पे आपको लाइव दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। उससे पहले अगर आप अपने घर पे या फिर ऑफिस पे जियो का airfiber कनेक्शन लगवाना चाहते हैं तो सिंपल से आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप लोगों को क्लिक करना है एंड वहां पे आपको अपना सारा डिटेल्स वगैरह डालना है एंड एड्रेस वगैरह डाल के आपको जो है जियो के airfiber को बुक करना है। बुक करते ही बहुत ही जल्दी आपका कनेक्शन यहाँ पे लग जाएगा, because हमारा यहाँ पे कॉन्टैक्ट है डायरेक्ट जियो की टीम से, इसी कारण से हमारे लिंक से अगर बुक करते हो तो यहाँ पे आपका काम थोड़ा सा जल्दी होगा। तो यहाँ पे देखो मेरा पोस्टपेड वाला कनेक्शन है एंड मेरा यहाँ पे प्लान भी आप लोगों को चेक करवा देता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे एट नाइन्टी नाइन वाला प्लान है जो कि 100 एमबीपीएस वाला है। अभी अगर मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मेरे को व्यू प्लान पे जाके यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा चेंज प्लान का, यहाँ पे जा सकते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है फाइव नाइन्टी नाइन पे कर सकता हूँ थर्टी एमबीपीएस वाला। तो यहाँ पे सौ एमबीपीएस वाला भी जाने के पास ऑप्शन है मेरे पास, मतलब जो हैवियर वाला प्लान है। तो यहाँ पे थर्टी एमबीपीएस पे मैं जाना चाहता हूँ तो बाई करना पड़ेगा मेरे को एंड मेरे को वापस से सात सौ छः रुपीज़ पे करने पड़ेंगे एडवांस रेंटल के तौर पर। बट मेरे पास मैंने कल ही पे किए थे हज़ार साठ रुपीज़ मेरे को, because नया वाला प्लान चाहिए था तो उसी प्लान से कटना चाहिए था इसका पैसा, बट ऐसा इसमें नहीं होगा, आपको वापस से पेमेंट करना होगा। एंड जितना भी सारा पैसा आपका बचा हुआ है कनेक्शन के टाइम पे आपने लिया होगा, उस टाइम का पैसा बचा होगा, कल मैंने जो पेमेंट किया था वो वाला पैसा जो बचा है वो एडजस्ट हो जाएगा आगे वाले टाइम पे, मतलब जो चलता रहेगा प्लान, ठीक है। बट अभी आपको ये चीज़ पेमेंट करना होगा। तो customer care से जब मैंने बात किया कि मेरे को अभी वापस से क्यों पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, तो customer care ने ये बताया कि आपको जो है पेमेंट करना ही पड़ेगा, उसके बाद आपका बिल साइकिल जो है वो जनरेट होगा एंड आपको जो है वो जितना भी सारा पैसा आपका बचा हुआ है वो एडजस्ट हो जाएगा आपके प्लान में, जितने भी वैलिडिटी होगा वो उसमें एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पे। तो अगर आपको airfiber का कनेक्शन लगवाना है अपने घर पे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप बुक कर सकते हो अपने jio airfiber को, ठीक है। एंड बहुत जल्दी आपका कनेक्शन भी लगवा दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।